तो आज आज आपका जो टॉपिक में बता रहा था कुछ एक समरी लेकर का आया था मैं ट्रांग्डिसर से रिलेटेड राइट ठीक है तो गूड इवनिंग और रहमत रहमत जी आप आगे हैं तो जल्दी से अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें फिर हम लोग करते हैं क्लास को राइट फोलो करते हैं सर और इस बार वैस्ट बंगॉल क्रेक करना ही है एक्चुली लाइव नहीं आप पाते जोब करते हैं ना इसलिए अच्छा कोई बात नहीं शाम राइट लेकिन अच्छी बात है कि आप मतलब एक रेस्पोंस आपने दिया है तो अच्छा लगा राइट कोई दिक्कत नहीं आपते रिकोड़ेड आप देख पीडिएफ जो है वीजिबल है या नहीं आपको एक बार चेक करते बढ़े ना ठीक है और मैं स्टार्ट दरूंको मैं एक है थोड़ा सा पीडिए फोर्मेट में लाया हूं डेटा को ठीक है कोशिस मैंने पूरी किये कि आपको यह दिखाई दे और अगर नहीं दिखाई द सब्सक्राइब को मताओ मैं मतलब एक दम प्रिफ में आपको समझाऊंगा और अगर नहीं है तो फिर मैं कुछ करता हूं इसका विजिबल है और अगर विजिबल नहीं है तो यह लीजिए विजिबल एक मिनिट में वेट कर ये बस एक मिनिट का फिर स्टार्ट करते हैं लो बात कर लेता हूं मैं chapter wise ठीक है चलो सुनना मेरी बात को अब तो शायद और और लग रहा है आप तो और दिखायनी दे रहा है नो रैट यह तो पूरा वीजी वाले देंस है रैट ठीक है is it okay ये लो ये लो यहां से start कर लेते हैं कोई दिखर नहीं लास्ट वाला मैं आपको अ क्राइब तो दिख्राए्यमत बताओ का 맛있 way जय को तीओ और बहुत जल्दी आपके प्लास में आने वाला बहुत जल्दी सिंधामत करूब राइड तो समझ के अपने भी दे रहे हैं दिखाई मुझे लग तो वीजीबल होगा यार अब तो ही पिछया लिगा लोगा पहले बताओ वीजीबल है या नहीं है अंचू यादा अधिशन भी बिल है या नहीं है अर बताओ इजिट करता ओने को ताइम अपने बाद्स अल्रेडि आहीध वेश्ट हो बताओ बताओ विजिवल है ठीक है अब में स्टार्ट करकाऊ ठीक है चलो तो पहले जो कहानी है मारी सुनना मेरी बात को फास्ट जो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं देखो चलो राइट यहां पर जो है वो क्या है बिल्कुल श्याम है राइट बिल्कुल आएंगे और उम्मीद है मतलब हमारे कुरी कोशिश है कि जरूर आएंगे आपको पढ़ाने ठीक है खुलने वाला है सेंटर ठीक है चलो मैं स्टार्ट करता हूं कहानी को अब ज्यादा टाइम वेस्ट करने से फाइदा नहीं है ठीक है चलो अब मेरी बास सुना अब लो यह अगर नहीं विजिबल है तो थोड़ा सा फिल्म है थोड़ा सा थोड़ा सा और इसको थोड़ा सा और इसको थोड़ा सा और इसको आपके लिए इमेज को थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूं ठीक है अब आई है बस लास्ट है यह ठीक है चलो आप स्टार्ट कर रहा हूं मैं अब मैं टाइम इस नहीं करूंगा ठीक है जो प्योर हिंदी में चलेगी आप मिश्चिंत रहिए हिंदी में ही चलेगी पूरी क्लास ठीक है तो यह मान के चलेए कि यह जरूर होगा 101 परसेंट समझके बात 100 परसेंट होने वाला है अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ सुनना मेरी बात को पोटेंशियो मीटर की बात है अब यहां पर मैं आपको केवल प्रिंसिपल की बात करूँगा है ना मैं आपको कल भी गोला चाहाँ कि यहां पर यह के रहा है कि इलेक्रिकल पेरामिटर एंड क्लास ओफ ट्रांस्डूसर यहां उसका है प्रिंसिपल ऑपरेशन और यह है उसकी एप्लिकेशन यह तीन पॉइंट से जनरली आपका आता है एक्जाम के अंदर तो मैं पुरी पीडियो की फॉर्मेट में आपके लिए लेया हूँ ताकि आप इसको थोड़ा सा राइट इसको फिर आप लोग अराम से कर ले राइट कोई बात नहीं आपके लिए काफी इंग्लिस में काफी शीरीज आ चुकिये तो एक एक शीरीज तो हिंदी के आनी है ठीक है ठीक है चलो अब जैको पोटेंशियो मीटर डिवाइस पोटेंशियो मीटर क्या करता है पहले प्रिंसिपल ऑफ ओपरेशन सुनना position of the slider by an external force and raise the resistance in a potentiometer or a bridge circuit थे ना होता है पोटेंशियो मीटर में एक slider होता है इक तरीके से slider की मदद से हम लोग उसके रिशिस्चेंच को vary करते है उसके रिशिस्चेंच को vary करते है। यानि displacement जो होता है वो displacement आपका electrical output में करवाट होता है तो वो यही कि रहा है arises the resistance in a potentiometer और a bridger circuit ठीक है और यह use में किसके लिए आता है एक तो pressure और एक displacement इस उस for the measurement of pressure और displacement समझेगे मेरी बात को तो generally displacement के लिए इसको use में लिया जाता है ठीक है चलो राइट आगे बढ़ो में next जो है आपका resistance strength gauge strength gauge हम पढ़ते भी एक लास में आपने देखा हो तो राइट तो resistance strength gauge क्या होता है आपका resistance of a wire और semiconductor is changed by elongation or compression due to externally applied stress due to externally applied stress तो बिलकुल सही बात है एक्चुली resistance strength gauge में क्या होता है एक wire होता है और उस wire पर हम लोग क्या करते है weight या force रखते हैं राइट तो वहाँ पर क्या होता है उसकी length में change आ जाता है length या dimension change होती है diameter change होती है तो उसकी वज़े से resistance change हो जाता है तो यह किसको किसमे करवर्ड करता है यह करवर्ड करता है force को change in resistance force को change in resistance right सीमा क्या किरें सीमा मीना यह किरें सर यह बुक में है ना सब यह बुक में तो सब कुछ ही है एक नहीं तो बच्चे पढ़ते लिए तो मैंने यह सोचा ना मैंने का एक साथ summary type में आप को करवा दूं ठीक है राइट राइट ठीक है आगे बढ़ता हूं नावीन जी अब आगे क्या तेरा है इसका यूज हम लोग कहां करेंगे पूरा इस तो हमने पढ़ा है लेकिन उसकी एक summary पता हमें चाहिए क्या करता है क्या करता है जो हम लोग उस पर फोर्स एप्लाई करते तो उसकी डाइमेंशन चेंज होती है उसका चेंज होता है तो यह किसके मेजरमेंट के लिए काम आता आपका वोर्स टॉर्क और डिस्प्लेस्मेंट के मेजरमेंट के लिए हम लोग उसको काम में लेते हैं राइट अगला point के नेक्स है पिरानी गेज और होट वायर मीटर अब आपक होटे तक हुआं लाइट अब यह इस तरीके का ने यही मैं आ चुका एक बाद कि पिरानी जिए का का वरकिंग क्रिंसीपल कया होता है एक दोसमेदे हम समझे यह चानके त्रांटविक ना करएप आप Πर यहां पर जो कि हीट पर हूगगा किसा होगा आपका convection माध्यम मतना एक मीडियम होता है ठीक है उसके माध्यम से तो resistance of a heating element is varied resistance change होगा due to convection cooling of a stream of gaze बात समझ गये क्या यह पिरानी गेश का working principle है और इसका use कहां पर हम लोग करते हैं गेश flow और गेश pressure पर आपने पढ़ा हो तो जैसे गेश होती है ना गेश जब किसी एक मतलब high velocity से जब निकलती है ठीक है तो वो ठंडी आपको लगती होगी समझने बात को तो वो ठंडी लगती है तो cooling होती है तो यहाँ यही रिखा है resistance of a heating element is varied by convection cooling of a stream of gas और किसके measurement के लिए काम में लेते है गेश floor और गेश pressure के लिए यह point यहाँ लखना question आ चुका है और आगे भी आ सकता है resistance thermometer होता है resistance thermometer अब देखो इसमें क्या होता है resistance of pure metal with a large positive temperature coefficient of resistance varies with temperature एक तरीक से यह resistance temperature detector की तरह काम कर रहा है समझेंगे बात को resistance of pure metal with a large positive temperature coefficient of resistance varies with temperature यह आपका एक तरीके से RTD की तरह काम कर रहा है किसके लिए काम में लेते है it is yours for the measurement of temperature or radiant heat radiant मतलब एक तरीका से उसर्जित उठ्जा उष्मा हिंदी है ना right पिरानी गेज का पिरानी गेज का working principle क्या है resistance of a heating element यह नहीं है heating element है hitting element मतलब उश्मक बोल सकते आप लोग इन दिए उश्मक उश्मक राइट तो उसका resistance change होनदा किसकी वज़े से cooling की वज़े से बस cooling की वज़े से उस पर यह कार्य करता है राइट चरो बड़ू आगे मैं next पर आता हो next point पर आते है next क्या है आपका next thermistor thermistor क्या केता है thermistor का कि यूज हम लोग कहा करते हैं रोगे संदे इसम्स्स अफ सटेन मैटल उकसाइट्स एद है इसम्स फोनर टेम्प्रेचर को विए टेम्प्रेचर सो अब मैजरत को हों के बने होते हैं के निये थार मिस्टर राइट और इनका यूज कहां करते हम लोग इनका यूज हम लोग करते हैं टेमपरचर मेजरमेंट मैं जनरली ये यूज होते हैं लेकिन फ्लो के लिए भी जनरली कभी-कभी काम में ले लेते हैं बाकि जो फेमस इनका अप्लिकेशन है एप्निकेशन जो है that is what that is what that is for the measurement of the temperature one clear right next point पर आता हूं मैं कि रजिस्टेंस हाइग्रो मीटर सुना है ये भी कोशन आया हुआ है एक हाइग्रो मीटर होता है और एक हाइड्रो मीटर होता है एक हाइग्रो होता है हाइग्रो किसके लिए काम आता है एक तरीके से आद्रता के लिए ठीक है तो वह देख लेते हैं लोग ठीक है एक हाइग्रो होता है हाइड्रो जो होता है है specific gravity के लिए काम बनेंटर है hydrometer यह फ्ने स्थनें यह पूंट है यह है वो किस के लिए काम बनेंटें यज इस specific gravity के लिए और यह highly है यापकी humidity के लिए जाएगा तो resistance्म- यजिश्टेश्टनिक्णक विजंक का कार्य करता है बास समझगे कि आई सकता है exam में no doubt आ सकता है definitely and इसका use कहां पर करते हैं हम लोग humidity के measurement में किसके measurement में humidity के measurement में मैं तो ये मानता हूँ कि आप लोग जो है इस PDF को notes की तरह notes में बना लेना है अगर आपके पास नहीं है तो अगर यह आपको class में नहीं हुआ है तो आप जरू बनाना इसको ठीक है राइट चलो ठीक है बढ़े आगे next पर आता हूँ में ठीक है चलो next जो है आपका photo conductive cell photo conductive cell यार यह तो आप लोग सभी पढ़ते हो resistance of the cell as a circuit element varies with incident light light जब incident करेंगे तो उसका resistance change होना उस principle पर यह काम करता है राइट और इसका यूज कहां पर करते है फोटो sensitive relay में रिले मतलब समझे ना protection purpose से photo sensitive relay में इसका यूज किया जाता है photo sensitive relay में इसका यूज किया जाता है और photo conductive cell की यह बात थी ठीक है photo conductive cell की यह बात थी ठीक है चलो आगे बढ़ता हूं मैं next point पर ठीक है PDF जैन्त मैं share कर दूँगा ठीक है मैं share कर दूँगा राइट ठीक है चलो नेक्स पर आते है photo conductive cell photo conductive cell क्या होता अपका photo conductive right ठीक है photo conductive cell क्या होगा resistance of the cell as a circuit element वेरिस यह तो हो चुका है ना खतम गानी उसके बाद अपना आता है capacitance आप लोग इतनी आते कर लेते हैं इनकी right पता नहीं जलता कि वही क्या हो गया क्या नहीं हुआ चलो यह तो हो गया मारा next पर आते हैं अब capacitance सुनना मेरी बात को capacitance का मतलब है हम ऐसे transducer की बात करेंगे जिनका working capacity effect पर रहेगा चीक है thermistor देखो आपने अगर सुना हो तो जब कोई भी fluid flow करता है ना कोई भी चीज़ flow करेगी तो friction होगा friction होगा नहीं होगा बोलो friction की वज़े से heat पैदा होती है तो उस तरीके से हम लोग उसको use में ले सकते हैं समझ रहा बात को तो कहीं न कहीं उस तरीके से हम लोग उसको use में लेंगे ठीक है thermistor को temperature के लिए तो काम में लेंगे लेकिन कहीं न कहीं temperature आएगा तभी तो वह sense कर पाएगा उसको समझे बात को राइट चलो आगे बढ़े अब आता है capacitor में capacitance variable capacitance pressure gauge variable capacitance pressure gauge इसमे क्या आता आपका distance between distance between two parallel plates pressure gauge is varied by externally applied force right चलो आप देखो तो यहां पर क्या है distance between two plates pressure gauge is varied by externally applied force ठीक है जैसे electrostatic पढ़ाएगा मैंने आपको electrostatic voltmeter मैंने आपको पढ़ाए electrostatic voltmeter तो उस पर बेज़ रहे है राइट ठीक है चलो next जो है आपका displacement और pressure measurement में displacement तो आप समझे गए होंगे जितना ज्यादा displacement आएगा उतना capacity change होगा और pressure देखो प्रेशर बोले force बोले displacement बोले कहने कहीं कर pressure gauge या यह transducer transducer ही है use करते हैं लोग ठीक है चलो next पर आता हूं मैं ठीक है next आपका capacitor microphone अब देखो यह हो सकता है आपने सुना ही नहीं हो लेकिन microphone आएगे तो आप समझे होंगे कि microphone क्या करेगा sound जो होगा उसको convert करेगा sound pressure varies the capacitance between a fixed place and a movable diaphragm आप एक बार ध्यान रखना mic जो आते है ना capacitor mic आते है आपने देखा हो तो वो एक गोला सा बना होता है यह ज्यादा अच्छे होते हैं comparatively तो इनका use कहां पर करेंगे हम लोग देखो सेम जहां पर sound का speech music और noise तो यह sound pressure varies the capacitance between a fixed place and a movable diaphragm आपको class में पढ़ा जाता है कि एक वायर होता है जो प्रेशर को convert करता है linear displacement में राइट बोलो ठीक है next पर आते हैं लोग नेक्स जो है आपका डाइलेक्रिक गेज यह एक लिस्ट आपको इतने तो याद रखने ही यह थ्यान एकना इसको डाइलेक्रिक गेज यह क्या होता है variation in capacitance by change in the dielectric और dielectric constant variation in capacitance c बराबर क्या होता है का epsilon a by d तो epsilon के change होने से capacitance आपका क्या होगा change होगा इस condition में ठीक है यह आपका dielectric gauge होता है इसका use क्या होता है liquid level और thickness यह ध्यान रखना liquid level और thickness में इसका measurement में use करते है liquid level और thickness के measure करने के लिए इसको काम में लेते हैं राइट नेक्स आता आपका यह भी है नेक्स आता है इंडक्टेंस वाला इंडक्टेंस इंडक्टेंस में magnetic circuit transducer self inductance और mutual inductance of AC excited coil is varied by change in the magnetic circuit change in the magnetic circuit राइट उतकर्च वाचवे सर आज साइलेक्ट्रोनिक्स इंजर्वालों के लिए है यह कोर्स देखो बच्चा transducer तो इसी में भी आता है measurement में राइट ठीक है a transducer तो आता है यह ना आपके transducer तो कोमा ना होता है सबके कि इवन यह तो instrumentation में भी आता है pressure और displacement के लिए किसके लिए काम में लेते हम लोग इसको it is used for the measurement of the pressure and displacement pressure and displacement राइट तो यह मैंने अभी कराया आपको fast वाला पेज है अभी लगवख एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह ग्यारह ट्रांडूसर इसमें हो गए आपके राइट यह दिखनी रहाओ अब आपको राइट लेकिन मैंने यहां पर कितने करवा दिया आपको ग्यारह ट्रांडूसर करवा दिया की 11 ट्रांडूसर ठीक है तो थोड़ा सा इस टेबल को आप ज्यान रखना राइट बोलो ठीक है बढ़ू आगे में राइट चलो अगले में आता हूं मैं अगली स्लाइट पर अब अगला जो स्लाइड है इसको भी मैं विजिवल करता हूं आपके लिए सुनना मेरी बात को इन मैं से बहुत से यसे होते हैं जो मैं आपको क्लास में तो बोली देता हूं मैंने का पीडिएफ का सब्सक्राइब यहां रखना आपनो राइट ठीक है चलो रिलक्टेंस पिकप रिलक्टेंस पिकप रिलक्टेंस आफ दा मागनेटिक सर्किट इस बैरेड बाई चेंजिंग दा पोजिशन ऑफ दा आयरन कोर अप दा कोई यहां पर रिलक्टेंस करता है किसकी वज़े से कि आयरन की जो कोरे उसकी पोजिशन चेंज होने से ठीक है प्रेशर डिस्प्लेस्मेंट वाइबरेशन पोजिशन ठीक है पोजिशन मतलब आप एक तरीके से यूँ कर सकते हैं कि एक तरीके से डिस्प्लेस्मेंट आप बोल सकते हैं और वेरियेशन यह भ होगा displacement और पेशर मेजरमेंट के लिए यूज होता है next आपका differential transformer वो ही LVDT आया भी है the differential voltage of two secondary windings of a transformer is varied by positioning the magnetic core through an externally applied force तो यहां भी तो वो का वो ही सीन चल रहा है यह भी reluctance vary होगा right लेकिन उसकी उसा output voltage change हो जाएगा use for the measurement of pressure force displacement और position वो कहो इसी ने पूरा बोलो is it clear or not okay right चलो AD current gauge हो सकता है नाम नहीं सुना होगा पहली बार नाम सुन रहे होंगे AD current gauge क्या होता है it is inductance of the coil is varied by proximity of an AD current plate proximity आप लोग power system में पढ़ते है लो proximity effect proximity का मदब क्यों होता है pass में एक तरी किसे interference होना और बोलो यार right तो inductance of the coil is varied by the proximity of an AD current like AD current की बज़े से किसी coil के inductance में change आना use कहां पर करेंगे displacement और thickness में it is used for the measurement of displacement और thickness और मैं आपको बता दूं Monday से आपके लिए नया subject आने वाला है ठीक है Monday से नया subject आपका आने वाला है इस सीरीज पर ठीक है मैं जब मेरे measurement जो है अब दिन का ही बचा हुआ है कल Saturday और Sunday ठीक है राइट तो प्तांज जूसर हो गया बाकि कोई topic आगार आपको doubt वाला लगता है तो आप comment करके बता देना मुझे ठीक है तो मैं वही topic कल करवा दूंगा कौन सी subject है most probable communication most probable communication ठीक है राइट आप लोग communication कोई बच्चा था ना वो communication communication कर रहा था बहुत दिनों से सर communication communication राइट तो communication है most probable बिल्कुर ठीक है चलो तो उसमें इसी electrical दोनों हो जाएंगे राइट और RSSB में तो आपका आएगा आएगा confirm है ठीक है चलो next आपका magneto restriction gauge आपने magneto restriction effect सुना होगा transformer की core में होता है ठीक है magnetic properties are varied by pressure and stress magnetic properties are varied by pressure and stress कोई core हो यह होती है ना उस core की magnetic properties change होती है किसकी वज़े से जो pressure हम लोग apply करते यह जो stress हम लोग apply करते उसकी वज़े से राइट अरे हाँ आप टेली मेंटरी की बात कर रहे थे राइट चलो ठीक है इसकी बात भी कर लेते है राइट ठीक है नोट कर लेता हम आपने पहले कमेंड भी किया राइट है ना ठीक है चलो next लो है आपका इसके measurement के लिए हम लोग इनको काम में लेते हैं राइट नेक्स पर आते हम लोग नेक्स आपका voltage अब नोर्मल आ गया voltage और करन अब थोड़ा सा यह लेक्रिकल वाले ठीक है इन में थोड़ा सा आपको हो सकता है कि दिक्कत ना आए एक हॉल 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 आप पड़े होंगे कि कि किसी भी करंटिक सेमिकन्ड्टर मेटेरियल को करंट केंग सेमिकन्ड्टर मेटेरियल को इक ट्रांस्वस में लगाते तो इमस आ जाता है तो अपावर के पावर के measurement के लिए भी कभी कभी काम बहुते हैं एक होल इफेक्ट पर आधारी ते एक watt meter भी होता आपका जिसको pointing vector type watt meter बोलता अगर याद हो तो pointing vector type watt meter याद आपको तो उसमें इसका use किया जाता है और flux meter बन चुका है तो current के लिए भी काम आजाता है ठीक है राइट यह measurement चल रहा है measurement ठीक है राइट चलो बढ़ों आगे में नेक्स पर आओ measurement और measurement भी ट्रांडूसर चल रहे है विश्नुकुमार जो कह रहे हैं बिल्कुल सही है राइट एक होता induced by ionization of gas due to radioactive radiation ठीक है electron flow induced by ionization of gas due to radioactive radiation radioactive radiation जो होती है radioactive वी करने जो होती है उनकी वजह से gas जो होती है उसके उपस्ति जो atoms होते है उनका ionization होना इस पर यह कार्य करता है और particle counting radiation मदब radiation को count करने में इनका use किया जाता है radiation की काउंटिक बएक बता हो जितनी ज्यादा radiation निकलेगी उतना ज्यादा क्या होगा ionization होगा और जितना ज्यादा ionization होगा उतना ज्यादा आपकी deflection आजाएगा सिधा सा रूल है राइट किसके रिए काम में लेंगे counting the radiation बोलो ठीक है नेक्स पर आते हैं लोग फोटो इमिसिव सेल फोटो इमिसिव का मतलब होता है उस सर्जन करना एक तरीके से ठीक है तो इलेक्ट्रों इमिशन दू इंसिदेंस रेडियेशन अपोन फोटो सेंसिटिव सर्फेस या फोटो इमिसिव सर्फेस इसका यूज क को डिटेक्ट करने में या फिर रेडियेशन को डिटेक्ट करने में इसका यूज हम लोग करते हैं बोलो राइट नेक्स आता है आपका फोटो मल्टिप्लायर ट्यूब फोटो मल्टिप्लायर ट्यूब सेकेंडरी इमिशन सेकेंडरी इलेक्ट्रों इमिशन दू इंसिदे एक प्राइमरी एलेक्ट्रोन से और सेकंडर एलेक्ट्रोन आना समयने बात को इसको बोलते हैं मल्टिप्लाइ करना एक के दो होना एक तो थाई से उससे सेकंडरी और आ गया तो एक के दो हो गए ठीक है अंकित PDF में प्रोवाइड हो जाएगी आप यूट्यूब टेलीग्रा करते हैं लाइट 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 रेडियेशन एंड फोटो सेंसिटिव रिलेज जो फोटो सेंसिटिव रिलेज होती है वहाँ पर भी एज़ा सेंसर इसको यूज में लेते हैं अरे बोलो ठीक है बाद समझ गें कि आप लोग बढ़े आगे अगले पॉइंट पर क्लियर का डन चालोंस अधा है सेल्फ जनेरेटिंग ट्रांसडिूसर सेल्फ ज, जनेरेटिंग को हम लोग कौनसा मोलेंगे का एक्टिव ट्रांस डांसडिूसर कोन्से डांसड्यूसर बोलते हैं कि ठीके जर्मो नोध कपाई ठीक है थर्मो कपल एं थर्मो पाइ एं एम एफ इस जनरेटेड एक्रॉस दे जंक्शन अफ टू डी सीमिलर मेंटर्स और सेमी कंडुक्टर वें डेट जंक्शन इस हीटेज सीबेक इफेक्ट कौन से एफेक्ट होता है यह आपका सीबेक इफेक्ट तो यह किस पे काम करता है आपका सीबेक इफेक्ट पर काम करता है बोलो राईट किसके लिए काम मैं लेते हैं टेम्परेचर हीट फ्लो है ना temperature, heat flow और radiation के लिए इसको use में लेते हैं for the measurement of the radiation मैं आपको बताता है thermokopal और thermopile एक ही चीज़ होता एक तरीके से working principle के साब से working principle जो होता है दोनों same होते है मेरे साब से problem तो आनी दियोगी बताओ voice और video और audio दोनों clear है आपको बताओ video audio और यो दोनों clear है बोलो buffering तो नहीं हो रही होगी हो रही क्या clear है न राइट मीना जी ज्यान रखो आप भी राइट moving coil generator next कौन साब का moving coil generator moving coil generator अब सुनना मेरी बाद motion of a coil in a magnetic field generates a voltage याद है टेको मीटर टेको मीटर जो हता है न टेको मीटर उस टेको मीटर का यही principle होता है इसका use हम लोग कहां कहां में लेंगे velocity और vibrations में कहां use में लेते हैं velocity और vibrations के लिए और बोलो तो आपके नेट की problem चल रही होगी इसलिए buffering हो रहा है ठीक है यहां से सब कुछ clear है राइट चलो चलो कोई बात नी आगे बड़े नेक्स पर आता हूं में piezoelectric pickups अब piezoelectric pickups क्या होते हैं सुनना मेरी बात को an emf is generated when an external force is applied to certain crystalline materials such as quartz बिलकुर सही है piezoelectric effect क्या होता आपका राइट piezoelectric crystal क्या होता आपका कि जैसे piezoelectric कोई crystal होता है उस crystal पर जब हम force या mechanical vibrations करते हैं तो वहाँ emf या charge पेदा हो जाता है charge generator बोलते हैं जिसको हम लोड़ और यह एक example है किसका active transducer का इसका यूज कहां करते हैं sound में यह जो microphone लग रहा ना इसमें वही है समझो मैं बोल रहा हूं vibrations हो रहे हैं तो वह vibrations किसमें convert हो रहे हैं उसी साफ से से बोलो यह सर वीडियो रूप रूप के चल रहा है ऐसा तो नहीं हो सकता है जहें ज्याद मेरे इसाफ से तो सब कुछ होना चाहिए राइट मेरे इंड पर सब कुछ होके है फोटो वोल्टेक से अब वोल्टेज अब इसमें कितने करवा दिये मैंने आपको देखना रहे हैं यह वाले भी हो गए अब इसमें कितने करवा दिये मैंने आपको देखना इसमें भी हमने लगबख कितने किये हैं आपके टांडूसर कंफर्म है इसमें से मतलब एक आज आपको मिली जाएगा कंफर्म एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तो दस बारा उदर तो लगबख कितने हो गए मार दिस वर्ण है तो यह दो है दो यह फिर पारा कि अब बड़ना आपको हाइड्रोइंटर की बात कि थी लोगे ठीक है सुनना है हाइड्रो मीटर जो हता है स्टेटिक में फ्लोव जो एक रिचेतिक है और यह आपका डैनेमिक है फ्लोट फ्ल्यूड लेवल टू डिस्प्ले करता है ये इसको मेजरमेंट के लिए काम आता है फ्रूट का लेवल के लिए specific gravity को किसमें convert करता है displacement में किसमें convert करता है displacement में मैं आपको बताऊं जो lead acid cell होते हैं न हमारा lead acid cell जिसको अपन सीशा संचाइक cell बोलते हैं उसके अंदर होता है liquid मिला होता है तो होता गया है कि उसकी जो charging अपना बताते हैं कि चार्ज कितना है तो उसको किसे करते हैं हम लोग किस हाइडो मीटर की मदद से ही मेजर करते हैं समझ के मेरी बात को या तो हाइडो मीटर से ही मेजर करते हैं कि बोलो हाइड्रो मीटर से ही मेजर करते हैं एक हाइग्रो होता है वो अधुरता के लिए काम में लेते हैं हाइग्रो अधुरता दोनों का important point है एंसी क्यों में है नहीं से question बता एंसी क्यों में है या नहीं कि यह काम कि बताव में एक नंबर दिलाएगी अपको है और मैं टार्केट यहीं कि मैं कम टाइम पर यूट्यूब में जितना आ रहा हूं ना कम आओ लेकिन आपके मार्क बढ़े हर क्लास में एक एक नंबर भी बढ़ रहा है तो काम हो रहा हुआ कर वही टुपिक में देख लो आप टॉपिक देखना हम वही टॉपिक लाया हूं जो रियल में आपको परिशान करते थे रैंस्डीशर में मैं मैं समझे में मैंस्ट करले ना कड़ 10 समझा अब इन में रटने वाले اीज इस सिस्टम अब इन मैं ज़्यादा संज्ढभी नि चलो अन्य इसके लिए कम आती है कि इसको कामते है's कर एक है ने si breed टी ये वैलोसिटी को ये किस लिए काम आती के मेजरमेंट ते रिए नेक्स से पिटोट ट्यूब यह किसके लिए काम में आती है यह वेलोसिटी को प्रेशर बनाती है and also used for the measurement of the flow किसके लिए काम में रहते हैं flow के measurement के लिए vans किसकी बात हो रहे है vans vans भी क्या करती है आपकी vans also velocity को क्या बनाती है velocity को force बनाती है and also use for the measurement of the flow flow मतलब समझ गया आप लोग वही बात हो गई वही बात हो गई flow मतलब velocity के measurement किसी भी fluid की velocity के measurement के लिए काम में देते रहे एक हो तक turbines turbine क्या करते है linear velocity जो होती है linear to angular velocity यानि linear velocity को क्या बनाते है angular velocity बनाते है linear velocity to angular velocity और अगेन use for the measurement of the क्या fluid की velocity निक्रालने में किसके लिए fluid की velocity के लिए हम लोग काम में लेते हैं अलो बोलो ठीक है एक पॉइंट और लिख देता हूं यहां यह इसमें है नहीं या रखना यह एक्जामना पूछता है रेली बताना आपको रोटा मीटर एक्जामना आता है कौन सा मीटर रोटा मीटर एंड अगेन इसके श्कन मीजर्मेंट के लिए काम में लेते हैं यह किसके लिए गाम में लेते हैं यह तुरा सा धिखाए देने में प्रॉब्लम होगी थी तक मैं करता है इसको में PDF से चला ज़ता हूं कि कोई प्रोब्लाम नहीं ये PDF से यह लोग देख लेते कोई दिक्कत नहीं है ठीक है चलो ये लो राइट आगया अब थोड़ा सा मेरे को लगा विजीबल होगा थोड़ा सा ये शिवा आया हुआ है तो मैं वहीं तु कह रहा हूं कि इस इस आज जो मैं कराया ना इससे आपका एक नंबर मैं करहा हूं पक्खा कहीं न की मिलेगा ठीक है इसको थोड़ा सा जूम इन कर देता हूं थोड़ा सा ब्लर कर रहा होगा ये राइट कोई बात नहीं में आपका आपका आपट आना चाहिए बस यह बात देखो स्पिंडल और ठीक है यह किसको किसमें करते हैं डिस्प्लेश्मेंट को डिस्प्लेश्मेंट में ही करते हैं और किसके मेजर्मेंट के लिए काम आते हैं डिस्प्लेश्मेंट के मेजर्मेंट के लिए काम आते हैं बोलो राइट अब सुनो वयस्क्रियर है elastic member में Force को displacement मनाती है motto ठीक है तो force के measurement के लिए कामा जाएगी नहीं force को displacement proving ring है है झाना थो force के measurement के लिए कामा जाएगी burden क्योप pressure को displacement मनाती है तो किस के measurement के लिए कामाузור होगा न आपको लाइट विलास अगें प्रेशर को डिस्प्लेश्मेंट प्रेशर के मेजरमेंट के लिए डाइफ्राम्स प्रेशर टू डिस्प्लेश्मेंट अगें प्रेशर के मेजरमेंट के लिए स्प्रेंग फॉर्स तू डिस्प्लेस्मेंट फॉर्स को डिस्प्लेस्मेंट तो फॉर्स के मेजर्मेंट के लिए यह टॉर्क भी बहुता है तॉर्क को डिस्प्लेस्मेंट भी बनाते हैं लोग एंग्लर डिस्प्लेस्मेंट बहुता है उसके बाद होता है सिस्मिक मास फॉ थे मेंटर पर देज़ाने के लिए काम मेलेंगे प्रेशर के लिए काम मिलंगे स्क्सकर्णव को temperature को यह बनाये एलेक्रिक वोल्टेज है ना यह मैं बनाता है और किस और चाहिए थे थर्मॉक अपन को for the measurement of the temperature for the measurement of the temperature right उसके बादा था bio material temperature को किसमें करता है displacement में अ नि बाई बाई मटेरियल है बाई मेटली की बोल सकते आप लोग है ना प्रश्राइज वाइज और यह तेंप्रचर को करती है दिस्प्लेश्मेंट पर एक तो टैंप्रचर के में करुबर्ण करती है phase में तो किसके measurement के लिए एक न्भर आप को पाएस अच्छर SMITH मेरे साथ साव को समझ माया हो तो नोट्स के लिख लेना एक नमबर आपका इनको कहीं करके लाएगा ठीक है बॉलो लिखते जाओ इनमें टो यह लिश्ट बढ़ती जाएगे आपको अपको नहीं है तो अब किया खराऊ वह तो दो दिन का टाइम हो रहे हैं आप दो दिन में आप जो बताओगे मैं पोशिश करोगा कि वही आपके लिये लेकर क्या हूं जो आपको परिशान करता है एक नमबर आपको लाना है तो इसको ज़र्णल याद करते हैं तीक है चलो कल मिलते हैं फिर बताओ कोई प्रोब्लम बताईए बताओ ठीक है तो इतना आप लोग जरू करें ठीक है और तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और मैं बता रहा हूं मंडे से आपका नय सब्जेक्ट चलेगा इसी सीरीज में ठीक है और मोस्ट प्रॉब्लम वाले कम्मिनिकेशन चले तो आपको अब लाइव ही रहना ह है फिर से ठीक है जैकांत पीडियेप में डर्वाद हुआ जो एलेक्ट्रिकल वाला गुरूप अपना एलेग्राम पर वहां आपको मिल जाएगी कानफर्म ठीक है चलो है राइट तो तो मिलते हैं कल और अगर को भी टॉपिक आपको परिशान करता है तो आप कमेंड के अंदर लिख देना मैं मॉस्ट वर्वेबल है कि वही टॉपिक लूगा इसके रिए चोड़ता अब आप वीडियो को है ना दुबारा देख ले ना ठीक है मिलते हैं कल अल्दबैस्ट कल अब आप करता हुआ है कल